नमस्क्रा मित्रों आपका सोगता है मैं चनल जिग्या सब्सक्राइब आज मैं आपके लिए एक जीब बना रहा हूं यह बिल्ली अब काली चौक तो मेरे पास नहीं है लेकिन आप मान लीजिए कि यह काली बिल्ली है करने में बहुत बाट कि काली बिल्ली बहुत बदनाम है भारत में बहुत बेदनाम है आपि कहा है कि को अशुओ होती है वैसे तो मिन अविश्वात है कोई बिल्ली एमारे रस्ता गांडे तो काली मिल लिए रस्ता काटे तो बहुत ज़्यादा शुब हो जाता है दोस्तों यह बना कैसे यह अंध विश्वात है पहली बार तो ऐसा कुछ नहीं होता है यह हमारे सुधी दर्शक जानते होंगे लेकिन यह अंध विश्वात आखे जो भी है जो लोग कहते हैं मानते हैं य इसके लिए मैं आपको कुछ सनचनाइवानों नता हूं पलर से आप के बैडहार नहीं वी अगरें विदी अधि हुए यह वारकानी कहां जुड़ी और दोस्तक्रेंगा रहम से जो जढ़े वहने इजु़े विए उचिटवे जूट रहलत है दोस्तों एजिप्ट में एक देवी थी जिसका नाम था बास ठीक हम उसे देवी को मानते थे इस देवी का आपने एजिप्ट की उसमें देखा होगा तस्वीरों में इस देवी का क्या था शरीर था बिल्ली इस्त्री का और मूँ था बिल्ली का कहा जाता था कि ये देवी नौ बार जन लेती थी अलग अलग तरीके से और ये देवी अगर कुपित हो जाए अगर गुसा हो जाए तो आपके जीवन को खराब कर सकती थी तो इसकी प्रात्ना करते थे हम पर गुसा ना हो हमाई जीवन को सुख से बढ़ दो इस तरीके थी लेकिन एक चीज है कि प्रेम कम देखता है इंसान और भय अधिक देखता है तो इनमें जो भय का भाव था कि ये कुपित हो जाए ये भाव सर्वो परी रहा तो काला चेहर बिल्ला और शरी इस त्रिवाल सो इसने काली बिल्ली को इन के प्रतिक के रूप में जोड़ दिया और धीरे धीरे काली विल्ली मिश्र में बहुत जाधा अशुब माने जाने लगी मदलब बिल्ली रस्ता काट गई तो वह कहल जाएगा कि अब आपकर पर बिल्कुल इन सब चीज़ों अंद्विश्वास और फास्तों की चीज़ों से दूर रहें आपको कम सकम इतना पता रहे है कि इसका कारण क्या है और भी चीजे बताएंगे हम आपको चैनल हमारा जिगाता देखते रहे है फिर में लेंगे मित्रो नमस्क्राइब